हर हर महादेव। साथियों, आज दर्शन करते हैं बारह ज्योतिर्लिंगों में से प्रथम ज्योतिर्लिंग सोमनाथ मंदिर के, जिसे देवपाटन भी कहते हैं। यह स्थान 2000 ईस्वी पूर्व की सिंधु घाटी की सभ्यता की साइट भी है। यह अति प्राचीन तीर्थ स्थान है। यहाँ पहले तीन नदियों के संगम पर लोग स्नान करने आते थे। तीन नदियाँ Kapila, Hiran और Saraswati.
भारत के पाँच समुद्र तटीय जो पवित्र और प्रतिष्ठित स्थान हैं, उनमें से एक है। बाकी चार भी आपको बता दूँ, Gujarat में द्वारका समुद्र के पास, उड़ीसा में पुरी, रामेश्वरम और तमिलनाडु में चिदम्बरम। पौराणिक कथा के अनुसार यहाँ चंद्रदेव ने, जिनका एक नाम सोम भी है, उन्होंने Bhagwan Shiva को अपना स्वामी मानकर दक्ष के श्रेयग्रस्त होने के शाप से मुक्ति पाने के लिए यहाँ Bhagwan Shiva की आराधना और tapasya की। Bhagwan Shiva ने प्रसन्न होकर चंद्रमा को अमरत्व का वरदान दिया तथा Prajapati Daksh के वचनों की भी रक्षा करने के लिए चंद्रदेव से कहा कि कृष्ण पक्ष में तुम्हारी कला क्षीण होगी और शुक्ल पक्ष में बढ़ेगी। इस वरदान से सब लोग प्रसन्न हो गए और चंद्रदेव फिर पूर्ववत सुधावर्षण का कार्य करने लगे। शाप मुक्त होकर चंद्रदेव और अन्य देवताओं ने Bhagwan Shiva से प्रार्थना की कि आप इस Prabhas क्षेत्र में माँ पार्वती के साथ निवास करें।
आशुतोष Bhagwan Shiva ने देवताओं की प्रार्थना पर यहाँ ज्योतिर्लिंग रूप में रहना स्वीकार किया।
प्राचीन धार्मिक ग्रंथों में Prabhas Patan के नाम से प्रसिद्ध था। मंदिर Gujarat के सौराष्ट्र क्षेत्र में Veraval में स्थित है। मंदिर पर कई बार बर्बर मुस्लिम आक्रमण हुए।
महमूद गजनवी, अलाउद्दीन खिलजी, औरंगजेब, इन्होंने मंदिर को लूटा, तीर्थयात्रियों की हत्या की मंदिर को जलाया।
यह मंदिर कई बार बनाया गया।
आस्थावान शासक मंदिर को बार बार सही करवाते रहे, पुनर्निर्माण करते रहे। 18वीं शताब्दी में इंदौर की रानी Ahilya Bai Holkar ने मंदिर के साथ ही जो टूट गया था एक छोटा मंदिर और बनवाया और उसमें शिवलिंग स्थापित किया। अब यह पुराना सोमनाथ कहलाता है। स्वतंत्रता के बाद Sardar Vallabhbhai Patel के प्रयासों के कारण मंदिर का पुनर्निर्माण हुआ और 1951 तक मंदिर निर्माण का कार्य पूरा हुआ। मंदिर Chalukya शैली में बना है। मंदिर दो सतहों में बना है। मंदिर का मंडप नक्काशी वाले स्तंभों वाला है। छत भी नक्काशी से सजी है और मंदिर में 212 पैनल्स हैं नक्काशी वाले। मंदिर का Shikhar जो गर्भगृह के ऊपर है 15 मीटर ऊंचा है और उसके ऊपर 8.2 मीटर का ध्वजस्तंभ लगा है। गर्भगृह स्वर्ण पत्थरों से सजा है। गर्भगृह में मुख्य तौर से शिवलिंगम की पूजा होती है। शिवलिंगम पे के पीछे माँ पार्वती की मूर्ति है और उनके आसपास दोनों ओर भगवान कार्तिकेय और भगवान गणेश की मूर्तियां हैं। गर्भगृह में पूजा केवल पुजारी करते हैं, तीर्थयात्री केवल दर्शन कर सकते हैं। मंदिर परिसर में हनुमान जी, गणपति जी, नवदुर्गा, माता अन्नपूर्णा, काशी विश्वनाथ जी के मंदिर हैं। मंदिर की दक्षिण दिशा में समुद्र के किनारे एक स्तंभ है, उस पर तीर रखा दिखाया गया है और यह बताया जाता है कि सोमनाथ मंदिर और दक्षिणी ध्रुव के बीच पृथ्वी का कोई भूभाग नहीं है। यह बाण स्तंभ के नाम से प्रसिद्ध है।
सोमनाथ मंदिर में शाम को लाइट एंड साउंड शो एक घंटे का होता है, जिसमें टिकट लेकर मंदिर का इतिहास देखा जा सकता है। इस प्राचीन तीर्थ में पितृगणों का श्राद्ध भी किया जाता है। साथियों, मेरे साथ भारत के दिव्य स्थानों के तीर्थों के दर्शन करने के लिए और जानकारी पाने के लिए please like, share and subscribe this channel. Har Har Mahadev.